दोस्तों, आज के वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूं कि अगर आपके एंड्रॉइड फ़ोन की बैटरी एक बार चार्ज करने के बाद कुछ ही घंटे में, एक घंटे में, दो घंटे में आपकी खत्म हो जाती है, आप कोई मूवी देखते हैं तो मूवी खत्म होने से पहले खत्म हो जाती है या पूरे एक दिन भी आपकी नहीं चल पाती है, तो आप अपने बैटरी के बैकअप को यहाँ पे किस तरह से बढ़ा सकते हैं और आपकी जो बैटरी पूरे दिन नहीं चल पाती है उसको पूरे एक दिन तक आप किस तरह से चला सकते हैं। अगर आप भी इसके बारे में डिटेल से जानना चाहते हैं कौन सी सेटिंग आपको इनेबल करना है, कौन सी सेटिंग आपको डिसेबल करना है जिससे कि आपकी बैटरी का बैकअप बढ़ सकता है, तो आज के इस वीडियो को बिना स्किप किए शुरू से लेकर आखिर तक पूरा जरूर देखिएगा। लेकिन दोस्तों आगे बढ़ने से पहले मेरी आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं और आपने अब तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भी सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए ताकि आपको हमारे आने वाले से वीडियोज की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों मैं आपको तीन अलग-अलग सेटिंग बताने वाला हूँ जो कि आपको तीन अलग-अलग जगह अपने फ़ोन में करनी होगी। अगर आप इन सेटिंग को यहाँ पे कर देंगे तो हंड्रेड परसेंट आपकी बैटरी का बैकअप यहाँ पे इंक्रीज होगा। तो चलिए सबसे पहली सेटिंग की बात करते हैं। तो सबसे पहली सेटिंग तो आपको करना है दोस्तों कि नॉर्मली आप जिन एप्लीकेशन को सबसे ज़्यादा यूज करते हैं उन सब एप्लीकेशन में क्या होता है कि जब आप उनको यूज कर रहे होते हैं उस टाइम पे तो बैटरी यूज करती हैं, लेकिन जब आप उनको यूज नहीं कर रहे होते हैं तब भी बैकग्राउंड में वो आपकी बैटरी को कंज्यूम करती है और इसकी वजह से आपकी बैटरी जल्दी खत्म होती है। तो ऐसी कंडीशन में वन बाई वन करके आपकी जितनी भी एप्लीकेशन आप यूज करते हैं उन सब में आपको बैटरी को रिस्ट्रिक्ट करना होगा। तो उसके लिए क्या करेंगे, जैसे कि यहाँ पे इंस्टाग्राम है, इंस्टाग्राम पे मैं लॉन्ग प्रेस करता हूँ। लॉन्ग प्रेस करने के बाद आपको ऐप इन्फो में जाना है। ऐप इन्फो में जाने के बाद नीचे की साइड आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है दोस्तों बैटरी सेवर के नाम से, आपको इसको ओपन करना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं रिकमेंडेड पे रहता है या नो रिस्ट्रिक्शन पे रहता है, तो आपको यहाँ पे कर देना सबसे लास्ट वाला रिस्ट्रिक्ट बैकग्राउंड एक्टिविटी और इसको ओके कर देना। तो इससे क्या होगा दोस्तों कि अब मैं इंस्टाग्राम को जब ओपन करके यूज करूंगा उसी टाइम पर ये मेरी बैटरी को यूज करेगा, लेकिन बैकग्राउंड में किसी भी तरह से मेरी बैटरी को ये यूज नहीं कर पाएगा। ठीक इसी तरह से बाकी की भी जो एप्लीकेशन है, जैसे कि आप फेसबुक को ज़्यादा यूज करते हैं, इसको भी आप यहाँ से ओपन कीजिए, ऐप इन्फो में जाइए और यहाँ से भी आप इसके बैटरी सेवर में जाके इसको भी यहाँ पे बैकग्राउंड एक्टिविटी को आप यहाँ से डिसेबल कर दीजिए, यानी कि इसको यहाँ पे रिस्ट्रिक्ट कर दीजिए। तो इस तरह से सबसे पहले आपको वन बाई वन करके अपनी सभी एप्लीकेशन में सेटिंग को कर देना, जिससे कि कोई भी एप्लीकेशन जब आप यूज करें तभी आपकी बैटरी को यूज करें, जब आप उसको यूज ना करें तो बैकग्राउंड में आपकी बैटरी को कंज्यूम ना करें। तो ये तो हमारी पहली सेटिंग। अब दूसरी सेटिंग के लिए आपको करना है कि आपको अपनी सेटिंग में जाना है और आपको यहाँ पे एक डेवलपर ऑप्शन होता है। अगर आपको नहीं मिलता तो सबसे पहले आप अपने अबाउट में जाइए और यहाँ पे आपको एक बिल्ट नंबर का ऑप्शन मिलेगा और अगर आप रेडमी का फ़ोन यूज करते हैं माई का तो आपको M I U I version मिलेगा। छः से सात बार इस पर इस तरह से टैप कीजिए, आपका डेवलपर ऑप्शन एनेबल हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पर आपको अपने फ़ोन में डेवलपर ऑप्शन को सर्च करना है। तो रेडमी में आपको यहाँ पे एडिशनल सेटिंग में मिलेगा, लेकिन अदर फ़ोन में आपको ऊपर ही मिल जाएगा सेटिंग में, डेवलपर ऑप्शन में जाएंगे। अब यहाँ पर आपको सर्च करना है दोस्तों नेटवर्किंग। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ, जैसे कि मैं जैसे कि मैं यहाँ पे नीचे की साइड चलता हूँ, यहाँ पर आप देख सकते हैं नेटवर्किंग।
अब नेटवर्किंग के अंदर आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है वाईफाई स्कैन थ्रोटली, यहाँ पर आप देख सकते हैं वाईफाई स्कैन थ्रोटली, ये आपका इस तरह से डिसेबल होता है, तो इसको आपको इनेबल कर देना। इससे इनेबल करने से क्या होगा, तो यहीं पे आप देख लीजिए नीचे इसका लिखा हुआ है reduce battery drain and improve network performance, यानी कि आपकी बैटरी ड्रेन नहीं होगी, दूसरा आपके नेटवर्क की परफॉर्मेंस यहाँ पे इंप्रूव होती है। तो ये हमारी दो सेटिंग हो गई। अब तीसरी सेटिंग आपको करनी है, अब उसके बारे में जान लेते हैं। तो तीसरी सेटिंग करने के लिए आपको जाना है अपने प्ले स्टोर पे। प्ले स्टोर पे जाने के बाद आपको अपनी प्रोफाइल पिक्चर पे जाना है। प्रोफाइल पिक्चर पे जाने के बाद आपको यहाँ पे चले जाना है दोस्तों सेटिंग्स पे, और सेटिंग पे जाने के बाद यहाँ पर आपको पांच ऑप्शन मिलते हैं। तो सेकंड नंबर पर आपको ऑप्शन मिलता है नेटवर्क प्रीफरेंस का, इसको ओपन कीजिए और यहाँ से आपको ऑप्शन मिलेगा ऑटो अपडेट ऐप्स का, इसको ओपन कीजिए और यहाँ से आपका या तो ये ओवर एनी नेटवर्क पे होगा या फिर ओवर वाईफाई ओनली पे होगा। तो इसको आपको यहाँ से डोंट ऑटो अपडेट पे सेट करना और ओके कर देना है। इससे क्या होगा दोस्तों कि आपने अगर काफ़ी ज़्यादा एप्लीकेशन अपने फ़ोन में इंस्टॉल कर रखी है, जितनी भी एप्लीकेशन आपने इंस्टॉल कर रखी है तो हर दूसरे दिन उनके अपडेट आते रहते हैं, तो ऑटोमेटिक वो बैकग्राउंड में यहाँ पे अपडेट होती रहती है, जिससे कि आपका डाटा भी खर्च होता है और आपकी बैटरी भी ज़्यादा कंज्यूम होती है। लेकिन यहाँ से इसको डिसेबल कर देंगे तो अब कोई भी एप्लीकेशन ऑटोमेटिक अपडेट नहीं होगी। जिस एप्लीकेशन को अपडेट करने की आपको ज़रूरत महसूस होती है उसको आप मैनुअली प्ले स्टोर पर जाके अपडेट कर सकते हैं। बस दोस्तों ये तीन सेटिंग जो मैंने आपको बताई, अगर अगर इन तीन सेटिंग को आप इसी तरह से यहाँ पे अपने फ़ोन में अप्लाई कर देते हैं तो उसके बाद आपको हंड्रेड परसेंट फ़र्क दिखेगा, आपकी बैटरी का बैकअप हंड्रेड परसेंट यहाँ पे बढ़ जाएगा। तो इस तरह से आप अपने बैटरी बैकअप को यहाँ पे बढ़ा सकते हैं। तो दोस्तों मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको प्रोसेस ठीक से समझ में आ गई होगी। तो अगर आपको आज की जानकारी अच्छी लगी हो, वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा, और अगर आपने तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भी सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए ताकि आपको हमारे आने वाले से वीडियोज की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो दोस्तों आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में।